वेल्कम टू टार्गेट सरकारी नौकरी मैं हूँ इर्शाद अली मैथमेटिक्स का वीडियो रेसन नमबर आप साथ देख रहे हैं जिसमें हम डिसकस कर रहे हैं फ्रैक्शन यानि भिन्नो को आज हम यूपीटैट 2017-16 जितने भी क्वेशन आये हैं इस टॉपिक से फ्रैक्शन के उनको डिसकस करेंगे यहां पर ठीक यानि जितना भी तक हमने 6-7 वीडियो रेसन में पढ़ाया अब अप्लाई करने का वक्ता आगया है अब आपको क्वेशन सौल करने हैं मैं आपको करा आपको सीदे इंस्टॉल कर लिजी गूगल प्ले स्टोर से और इसमें सअर्च कर सकते हैं इरिशाद ली तो आप हमारे प्रफायल पर पहुंच सकते हैं जहां आपको मिलेंगे फ्री कोर्स और यहां स्लाइट्स डाउन्लोड कर सकते हैं वाच कर सकते आफ्लाइन सभी उनमें हर जो है एक जैसे थी जैसे एक बटा तीन हहां लिखा है तो यहां पर होगा आपका दो बटे तीन यापने कहा कि इनके हरो को बदल दीजिए और इनको कैसे आड़ करेंगे या फिर दूसरा कोई तरीका पता नहीं है जो आपके काम आएगी ऐसा नहीं आप फस्ट फ्लोर पर आपको जाना है तो आप सीधे छलांग मार के पहुंच जाएंगे आपको सीडियां चड़नी होगी स्टेप बाइ स्टेप एक एक स्टेप रखना होगा तो यह सीक्वेंस हमको मेंटेंड करना है और यह लास्ट आपका जो है कॉंसेट मान लीजे फ्राक्शन का इसके बाद आप फ्राक्शन सीख जाएंगे ठीक है तो जो भी कॉश्चन से फिर सॉल्ट करेंगे हम पूरे मैस को इनी से चलिए पहला कॉश्चन लेते हैं आज का 1 by 3 plus 1 by 5 को add करना है आपको यहां दोनों के अंश तो एक जैसे हैं बट हर अलग अलग है अंश कोई फर्क नहीं पड़ता बट हर पर हमको काम करना होता डिनॉमिनेटर पर तो डिनॉमिनेटर दोनों के अलग है हमने करना क्या है देखे मैंने इसको यहां लिख लिए ऐसे ही 1 by 3 plus 1 by 5 अब आप क्या करेंगे जो डिनॉमिनेटर हैं दोनों के उनको आपस में multiply कर दीजे ठिक है इनका multiply और यह जो आपका विभाज़क है उनको हर में ही multiply कर लिजे तीन और मैंने 5 का multiply किया और नीचे लिख दिया हर में ठिक यह काम किया यह आपको समझ आ गया अब आपने क्या किया इस 5 की multiply 1 में करनी है और इस 3 की multiply इस वाले 1 में करनी है cross multiply करना है ठीक है तिर्ची गुणा करनी है तो यहां करिए 5 की multiply करिए 1 में तो मैंने यहां लिख दिया 5 into 1 अब यह वाला जो plus का निशान आपको देख रहा है इसको यहां लिखेंगे और यहां आप 3 की multiply करिए 1 में ठीक है तो यह देख सकते हैं आप जब 5 की multiply 1 में होगी तो 5 भी रहेगा और 3 की multiply 1 में होगी 3 रहेगा अब यहां पर क्या करेंगे आप 5 और 3 add कर सकते हैं सीधे 5 और 3 कितने होते हैं 8 ठीक है तो यह कितना हो गया 8 बटे 15 समझागे आपको तो 8 बटे 15 क्या है एक proper fraction है अगर कहना चाहें तो आप क्योंकि अंस छोटा है हर बड़ा है इस इसको दूसरी तरीके से ऐसे कर सकते हैं हम इसी question को देखे second जो है इसमें क्या है denominator को एक जैसा बनाओ इसमें याद रखेंगे denominator को आपको एक जैसा बनाना है तो 1 by 3 है 1 by 5 है जैसा हम को पहले क्या मिल रहे थे पिछले वीडियो में कि denominator आपको same मिले थे जैसे मिले थे तो directly उपर वाली संक्या है add कर दी थी हमने आप यहाँ पर इनको एक जैसा बना लो equal कर लो denominator दोनों के और आप फिर directly add कर दो उपर वाली संक्याओं को जब एक सा हो जाए तो इसके लिए हम इसको क्या करना है देखे यह कब हो सकते एक जैसे जब इस 3 की गुणा इसमें हो जाए ठीक है यानि अब 5 गुणा यहां कर देंगे तो यह कितना हो जाएगा 15 तीन में 5 की गुणा अब इस 3 की गुणा यहां कर देंगे तो यह यह भी 15 ही हो जाएगा ठीक है समझा रही है आपको तो यह भी 15 हो जाएगा तो इसका मतलब यह है कि इनकी आपस में multiply कर सकते है तो तब आ सकता है equal ठीक है तो हमने क्या किया इस 5 की multiply यहां कर दी और इस 3 की multiply यहां कर दी तो अब यह 15 हो गया यह 15 हो गया बट बट यह सही तब ही होगा जब इस fraction में हम कुछ भी multiply करें कुछ भी divide करें उस fraction पर कोई भी फर्क नहीं पड़ना चाहिए तो जैसे हम 5 multiply हमने यहां क करनी पड़ेगी ठिक इसलिए कि यह दोनों जगा करके दिखाईए तो अब नीचे तो क्या हो गया यह 5 उपर 5 की multiply 1 से होगी तो 5 आ गया और नीचे 3 इंटू 5 15 हो गया उपर 3 इंटू 1 3 रहेगा और नीचे 5 इंटू 3 15 हो गया अब आप देख लिए यही fraction अमने पिछले व बटे 15 आ गया ठिक है दोनों आंसर सेम ही आए है दोनों मेथट से ठिक है तो यह दोनों मेथट आपके सही है आगे बढ़िए अब ज्यादा देर नहीं लेगेगी बस आपको बताने भर की देर थी अब आपने करना है दो बटे 3 दिया है प्लस एक बटा चाहिए फिर से मैं यह ने फ्रैक्शन से बदल दिया उनके डिनोमिनेटर को बदल दिया ठीक है अंच अंच भी सब चीज अलग अलग है यहां ठीक है वही मेथट अपना ना है जो बताया है पिछले भी क्वेस्चन में ठीक आप क्या करेंगे जो दोनों के उनको मल्टिप्लाइ कर लीजे 3 इ 12 प्लस 3 एकम 3 तो 12 और 3 पंदरा 15 बटे 18 यह आ गया 15 बटे 18 तक आप आंसर छोड़ सकते हैं और आप आपको मैं काटना चीज़ सिखा देता हूँ अगर नहीं आता होगा आपको आपको आता होगा क्योंकि यह बेसिक लेसन है तो मुझे हर चीज़ बतानी पड़ रही है आप ठीक है तो आप जो है डिरेकली भी काट सकते हैं 5 के टेवल में यह दोनों आते हैं 6 के आते हैं कितने के में आते हैं आपको देखना है कि किस टेवल में यह दोनों आते हैं उसी आपको काटना है आप देख सकते हैं तो यह जो पंदरा है और 18 यह तीन के टेवल में आते हैं तीन पंच ये पंदरा और तीन शंग अठारा तो पांच बटे छे डरेक्ली लिख सकते हैं या फिर आप कैसे कर सकते हैं पंदरा को आप 5 इंटू 3 भी लिख सकते हैं और ऐसी अठारा को आप 6 इंटू 3 लिख सकते हैं बात अभी वही है यह तीन से तीन कैंसिल हो जाएगा त क्या कहते है है जो उनका हर है वो हर ऐसे ही रहेगा और डिलेक्टटी आप आड200 गरतेंगे जो आपके ँंच है उनको ठीक है पंधरा बटार बटार्य आट ठीक है तो यहां देखें दोनों webcam reserved से कराया 3 और पांच और साथ की multiply कर ये नीचे हर में थिक है और तीरशी multiply कर दीजे इनकी, यानि cross multiplication करना है, तो नीचे हमने लिख दिया 5 इंटो 7 और इस 7 की multiply इस 3 में कर दी, और इस 5 की multiply इस 6 में कर दी, अब आपको बहुत आसान काम बचा हुआ है, सिर्फ आपको इनको add करना है और multiply करना है साथ तिया 21 होते हैं 6 पंजे 30 होते हैं ठीक है प्लस 5 और ये divide में 35 है अगर इनको add करेंगे तो 51 divide by 35 आएगा इसका दूसरा method जो बताया था आपको वो यही है कि इनके जो भिन्नों के हर हैं उनको एक जैसा बना लो हर को एक जैसा कैसा बनाएंगे इस 5 को और इस 7 को ये दोनों अलग अलग हैं इसमें आप आपस में एक दूसरे से multiply कर देंगे तो ये बिन्न के जो हर हैं ये एक जैसे बन जाएंगे ठीक है बट अगर आप 7 की multiply यहां करोगे तो उपर भी आपको करनी पड़े ज्यूकि balance करना ने equation को आप कुछ भी directly multiply नहीं कर सकते multiply करके या divide करके कुछ बढ़ा नहीं सकते कुछ गटा नहीं सकते आपको balance करना होगा ताकि equation पर या पिर आपकी जो संख्यास पर कोई फर्क न पड़े जब यहां 5 की multiply उपर नीचे करेंगे तो इन पर कोई फर्क नहीं पड़ने बाला ठीक है ना ही 7 की multiply उपर नीचे करेंगे तो कोई फर्क पड़ेगा क्योंकि 7 से 7 cancel है और 5 से 5 cancel है फिक है तो ऐसे अब नीचे हो गया पैंथिस नीचे हो गया फैंbon दोनों के 35 एंटिस अर यहां उपर हो गया 21 और इपर हो गयए तरीक है तो यह दोनों आप इसती तरीक है आड़ बहुत करीब है एक जैसे ही है लगबग ठीक है अगर जिनको इस तरी के समझ आता तो यह है और ये दोनों में से कोई भी अपना सकते हैं भिन्नों का घटाना भी बिल्कुल वैसे ही है बस आप वहाँ एड करने की जगा संख्याओं को जोड देते हैं ठीक पांच बटे आट माइनस तीन बटे आ आज को क्या करना है आपने जैसे अभी एड गिये थे वैसे ही इसको करना है तो इनकी क्रॉस मल्टिप्लाइ करनी है और नीचे जो है इनकी मल्टिप्लाइ करनी हर की आपसे मल्टिप्लाइ कर लो और इनकी क्रॉस 5 की गुणा 2 से कर लो तीन की गुणा 3 से कर लो ठीक है कित टा लिंके लिक दिया हमने है जशे की गुणा करेंगे तीन में हेर में लिखेंगे उसको सब्सक्राइन के उसका है इसके दिया अब इसकी यह rgen आ गया तू नीचे आटारा ही रहएगा इतनी सारी चीज़े में आपको open करके इसलिए दिखा रहा हूँ क्योंकि सारे steps यह छुपे हुए है और यह काम करते हैं बिल्कुल यह अभी समझ लेजी आगे हम बहुत short में ही करेंगे इन questions को ठीक है basic बता करेंगे उनका shortcut भी बताएंगे आपको चलिए अब इसका भी आपको difference पता करना है इसका difference कितना होगा चार माइनस तीन बते आर्थ का difference निकालो या नहीं कटाना है जब कोई number directly लिखा हो उसके नीचे आप एक मान सकते हैं वो भी fraction ही होती है ठीक है मैंने 8 into 4 और 1 into 3 माइनस का निशान बीच में है ठीक है तो हमारा जो case चल रहा है वो कौन सा है जब हर आसवान हो जब हर एक जैसे नहीं हो तो अब नीचे वाले हरों की multiply आपस में कर लेंगे और उनको क्या लिखेंगे हर में ही लिख देंगे ठीक है जो कि हमने हर question में किया अभी तक जितने भी पड़े हैं यहां पर आज के वीडियो में तो 8 चुक 32 होगे और 32 में 3 जाएंगे तो यह बच्चे का 29 या 29 जो भी आप कहना चाहें 29 बटे 8 ठीक अगला है एक बटे 2 माइनस के 2 सही एक बटे 4 ठीक यह आपको करना है इसे घफराना नहीं है मैं बता चुक हम पहली इनके सब के application आपको जबर्दस सब questions में मिलने वाले हैं चार की multiply इसमें करिए चार दुनी 8 इसको मैं ने बताया था कैसे solve करते हैं इसकी multiply इसमें होने होती है चार दुनी 8 और इसमें add हो या नहीं होता है आट और एक नो ठीक है एक बटे 2 माइनस नो बटे 4 यहां भी देखे हर अलग अलग है denominator अलग अलग है तो आप क्या करेंगे तीरशी multiply करेंगे इनकी उपर के लिए और नीचे 4 और 2 की multiply करके लिखेंगे 4 दुनी 8 तो इसमें 4 और दोनम 18 डिरेक्ली मैंने कर दिया तो माइनस के अब यहां कितना बचा यहां देखें यह माइनस के 18 है और यह plus के 4 है कौन सा बड़ा है जो बड़ा होगा उसका sign रहेगा यहां पर तो माइनस के 18 बड़ा होता है किस से माइनस के sorry जो 18 है आपका यहां देखें माइनस के 18 और यह plus के चा तो यहां numbers जो संक्या बढ़ी है वो किसकी है वो 18 बढ़ी है आगे आप चाहें तो आगे बढ़ेए अब एक multiply वाला वी example ले लेता हूं ठीक है तो 2 बटे 3 गुणा 4 बटे 6 गुणा 5 बटे 8 इसकी गुणा करनी है आपको जब ऐसी equations आपको equations नहीं ऐसे numbers आपको मिलेंगे तो आप क्या करेंगे इनकी अंचों की गुणा तो अंचों में करनी होती है आपको आपस में अंचों की गुणा अंचों से और हर की गुणा हर से ठीक है तो इसको आप ऐसे भी लिख सकते है इस पूरी ट्रम को 2 गुणा 4 गुणा 5 ठीक है बट इसमें कुछ थाई नहीं आप जो है cancel out करना सीख जाईए अगर आपको आता तो बताए बचा 5 ऊपर बचा 5 नीचे बटे साती है 25 बटे 21 अंसर है अब आप इसको ऐसे नहीं कर सकते है अब इसको यहां भी देख लो 2 बटे 3 प्लस 4 बटे 7 प्लस 5 बटे 8 ठीक है जैसे अगर आपको यह मिल गया लिखा हुआ तीन अलग अलग है तीनों में देखिए हर मेने अलग कर दी तो आप इसको डिरेक्ली ऐसे नहीं लिख सकते जैसे इनको लिखा है ठीक आप ऐसे भी नहीं लिख सकते इनको ठीक है कि डिरेक्ली अट कर दिया तीनों को नीचे मल्टिप्लाई कर रही जैसे हम अभी करते हैं ऐसे नहीं करना है ठीक है आपने यह दोनों तरीकी रो वोलो करना है इसकी multiply पहले हम अमरे पास यह नहीं था तो हम क्या थी दो ही भिन्ने थी उनको एड़ कर रहे थे तो इन दोनों की multiply कर रहते हैं आपस में ठीक है हर को बरावर करने के लिए दूनों के अब यहां क्या करेंगे मतलब दूसरे matter में ज़ा हर को बरावर कर रहे थे तब अभी भी हम क्या करेंगे इस 3 की multiply इसमें करेंगे और इनकी यानि आपस में 3 की multiply होनी है अगर 3 बिनने जोड़नी है तो 3 के हरो को multiply कर दिया 3 गुणा 7 गुणा 8 अब यहाँ पर देखिए समझने वाली बात यह है दो यहाँ अल्रेडी है पहले से लेकिन ये 3 को आप ढख लीजिए इसको 3 को छोड़ दीजिए जो 3 के रावा बचे हैं denominator में उनकी multiply लाकर यहाँ कर दीजिए ठीक है 7 और 8 बचे थे इनकी multiply दो में कर दीजिए प्लस आप 4 वाले पर बात आएगी ठीक है इस वाली फ्रैक्शन पर बात आएगी इस वाली फ्रैक्शन पर जब बात आएगी तो यहाँ आपको 4 लिखना ही है ठीक है cross multiply कर रहे थे हम तो 4 लिखना ही है चार में आपको जो है इस 7 को छोड़ देना है और बाकी जो 2 बचे है उनकी multiply कर देनी इस number में ठीक है 8 इंटू 3 ऐसे ही आपको अगले term के लिए करना है ठीक है इसके लिए लिखना है तो आप क्या करेंगे इसको 5 को ऐसे ही रखे रहने दीजिए और यह 8 आठ को भूल जाईए क्यूंकि 8 पहले ही शामिल हो चुका है और 3 और 7 की multiply यहां कर दीजिए ठीक तो यह ऐसे लिखना होता है बहुत बिल्कुल ट्रांस्पेरेंट सारे step है आपको समझ आ जाने चाहिए अब इनकी multiply कर लीजिए आपस में सबकी इसको 112 आएगा 24 चोदा एकसो बारा चारतीय बारा बारा अठे चानवे पांस दिया पंद्रा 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 सते एकसो पांच यह आगे सब इन सबको जब एड़ करेंगे तो 306 बटे एकसो दो अगर माइनस प्लस है तो उसका रिजल्ट मनेश में आएगा यह आपको आइदन्टिटीट्री याद रखनी दो मैंस चेवर मैनस-30 के आप मल्टिप्ला ने प्लस हो जाती है प्रड़क्त में प्लस आएगा तो 5-30 तो आएगा ठीक है लेकन निशान जो आएगा यह यह आपका पॉजिटीव आएगा ठीक है पॉजिटीव को लिखते नहीं है और इसको डिरेक्टली ऐसी लिख दीजिए आप तीज ऐसे ही प्लस 5 है इंटू 5 प्लस 5 इंटू 9 तो यहां पर डिरेक्टली पांट नियम पैतालिस कर सकते हैं क्योंकि दोनों प्लस कहीं है जो प्लस म अब माइनस प्लस की मल्टिप्लाई आती ही माइनस ठीक है ऐसे ही लिखा है हमने यहां भी माइनस ही आएगी आप चेक कर लीजिए ठीक और इसको देखिए एक एक एक्जामपल लेया है मैंने माइनस 5 बटे 4 गुणा 8 बटे 10 गुणा माइनस के 3 बटे 2 ठीक है अब आप क् क्या करेंगे उपर वालों की मल्टिप्लाई कर सकते 5 की 8 में और 8 की 3 में तो कितना होगा 5 8 40 40 तिया 120 120 उपर हो जाएगा और नीचे अगर आप करना चाहें तो 4 धाई 40 40 दुनी 80 ठीक है यह हो गया ऐसे कर सकते हैं आप तो 1 0 स 1 0 कैंसल आउट हो जाएगा अब यह इसको 4 से कर सकते हैं 4 दुनी 8 और 4 तिया 12 यानि 3 बटे दो आ रहा है ऐसे ठीक है डिरेक्टली करोगे तो और अगर स्टेफ वाइस करोगे तो चार से इस वाले चार से इस वाले 8 को काटेंगे दो बार जाएगा ठीक है इस तरह से आप करेंगे तो 5 जब यहां एक बार गया 4 चार द तो 5 बटे एक बचा यहां और यहां दो बटे दस इस तरह से तो आप इसको सॉल्व कर लेंगे देखिए पांच से दस को काट देंगे दो बार ठीक है और इस दो से यह वाला दो कट जाएगा तो उपह कितना बचा तीन गुणा एक गुणा एक और नीचे क्या बचा यह 10 पुलर में नीचे दो जा तो यह 3 बटे दो आएगा चलिए पहला कुशन लेते हैं आज का यह हमारा फ्रैक्शन का आप मैं बता देता हूं यह फ्रैक्शन का क्या है आपका एप्लिकेशन है मतलब अब हम इस्तमाल करेंगे जितने भी हमने कॉंसेट पढ़े हैं उसको ठीक कितने भाग में पानी भरा हुआ है आपको बताना है ठीक है तो इसको समझी और सोचिए तो टंकी का यह टंकी है पानी का टैंक के आपकी छट पर रखा हुआ है इसका कुछ हिस्सा भरा हुआ है जितना हिस्सा भरा हुआ है उसको बताया इन्होंने कि वो 6 बटे 8 पानी है ठिक है, कुछ भी हो सकता है, 6,8 पानी, ठिक है, यहाँ पर रख लिया, इ המने बता दिया, और इस पानी में से, 6,8 में से, उसने 3,6 पानी में खर्च कर लिया, उसने कपड़े दो लिया, ठिक है, कुछ भी कर रहे हो, تو 3,8 पानी निकाल दिया उसने, यानि उसने जो ये पानी था 6 वटे 8 भाग था उसमें से इतना पानी कम कर दिया कम करने का मतलब इतना पानी निकाल दिया, निकालने का मतलब घटा दिया घटाने का मतलब difference, difference का मतलब minus ultimately आपको क्या करना है, इन भिन्नों को घटाना है दो भिन्ने दे दी है और दो भिन्नों गटाना ऐसे की जाते हैं design question ठीक है यह आपका गिंतारा की किताब का question है और इसको समझेंगे कैसे देखिए मालीजे इस tank में 5 लीटर पानी था हमको पता एक बाल्टी ले लीजे आप bucket होगी आपके पास उसमें 5 लीटर पानी भरा देखिए 5 लीटर पानी में से 2 लीटर पानी निकाल लिया निकालने का मतलब 2 लीटर पानी कम हो गया उसमें से ठीक है कम होने का मतलब घट गया minus हो गया तो 5 में से 2 जो है घट गया 3 लीटर पानी 6 बचा वैसे ही उस tanki का बताना है बड़ी वाली tanki का लेकिन ये fraction में दिय देखो आपने क्या हुआ दिखो अब यहां पर यह जो है दोनों के हर जो हैं एक जैसे हैं तो हर वहीं रहेगा ठीक अब minus आ गया तो directly आप जैसे हैं वैसे ही minus कर दी 6 minus 3 उपर वालों बसे तो 3 बटे 8 तो बताई टंकी में कितने पानी भाग में पानी 6 है तो टंकी के 3 बटे 8 में भाग में पानी 6 रहा समझ गए होंगे आप ठीक है वीडियो लेसन पसंद आया तो लाइक कर दीजी शेयर कर दीजी इसको नेक्स वीडियो लेसन में प्रीविस एर के क्वेश्चन करेंगे और स्मॉलेस फ्रैक्शन और ग्रेटेस फ्रैक्शन बतानी है मुझे आपको जब अंश और हर जिस तरह से सेम न दिये गए हों ठीक है थैंक्यू सो मच